पंजाब प्लाइवोड मैनुफेक्टरर्स असोसीशन द्वाराज एक प्रेस कॉंफेरेंस के दुरान प्रधाना शोग जुनेजर ने बताया कि प्लाइवोड उद्द्योग बंद होने की कगार पर खड़ा है इसे बचाने के लिए सरकार को आगे आना चाहिए इस इंडस्ट सब्सक्रियां बंद भी हो चुकी है देखो सब तो इंपॉर्टेंट तगा लेगी के जड़ा पंजाब है उदे पॉप्लर और सफेद्दा कि ए मेन क्रॉप पे जीदना साथी प्लाइवोड बंदी है ता असी चानने हैं कि मैक्सिमम प्लाइवोड पंजाब बंद रही है उदे वस्ते कोई भी पहले ही साड़े जड़े सफेद्दे दी और पाप्लर दी शॉल्टेज है एन्नी शॉल्टेज है कि मैं तोनों ब्यान नहीं कर सकता है एस वे ले भी साड़े 25 परसंट इंडरस्ट्री चाल रही है ते 70 परसंट एक्जिस्टिंग यूनिट बिलकुल बंद होगे ने सरकार दा जड़ा सोचन दा नजरिया ठीक नहीं है गा उन्हें पिछकल परसंट भी ब्यान देता है कि इदे वस्ते कोई लेसेंसिंग पॉलसी नहीं चाहिए दी सरकार नों ये सोचना चाहिए दा है कि साड़ी एक सेंटर इंपावर्ड किमिट्री इस कंस् और इस वे लेवी मैं शोर्टी नहीं कह सकता है कि पच्ची परसंट प्रॉडक्शन हो रही है और पिंजतर प्रॉडक्शन रुकी होगी है असी चितामनी ये देड़ना चानने है कि अगर प्राइवट इंडरस्ट्री बंद होगी ता ओधे नाल जड़ा बहुत बड़ा र लो नू लसंट शुड बी इसुड टू एनी इंडरस्ट्री फॉर नू यूनिट्स सब तो ज्यादा एंपॉर्टेंट है क्योंके नमे यूनिट लगन दे नाल साधी इंडरस्ट्री बिलकुली बंद होगी पेड़ लगान वस्ते जड़े फार्मर्स नहीं उन्होंना उनक तो जड़ा पॉपलर्स फेड़ा है वह अवेलेबल नहीं पांच साल एदी आन दी हाले कोई उमीद नहीं यह पांच साल कोई उमीद नहीं तो नमे लिसंस क्यों दे रही है सरकार नमे लिसंस बिलकुल नहीं देने जाएदे इट शूट भी बैंड एक होगा ले कि इत्तों करें और लीगली यह बैंड कर सकती है कि मेरी स्टेट दे हित्ते चे के एक रॉप में नहीं जान दे हांगा आज यह खबर जड़ी लगी है वोदे चे लिखे के बांस दी लगकड जड़ी है ओ पंजाब तो बार नहीं जा सकती जदो ओधे बैं लग सकता है बांस नहां पे झाल